मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। At the end of life we are going to ask, did I live? Did I love? Ask it now, the clock is ticking. Start living. नमस्ते, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम medieval history of India से थर्ड lecture पे डिस्कशन करने वाले हैं, जिसमें हम राजपूत स्टेट्स को कवर करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आप और अपडेट्स चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हो या फिर इंस्टा आप टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, और ये मेरा यूट्यूब चैनल है। तो राजपूत स्टेट्स स्टार्ट करने से पहले हम सबसे पहले बैकग्राउंड जान लेते हैं, क्या बैकग्राउंड बनता है। तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि there was an expansion of aggressive expansionist Turk tribesman. जो टर्की के जो ट्राइब्समैन थे ना, जो ट्राइबल लोग थे, वो ट्राइब्समैन जो थे, वो लोगों की एक नई पॉलिसी थी, एग्रेसिव और एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी। एग्रेसिव और एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी यानी अटैक करना है, एग्रेशन यानी अटैक करना है, और एक्सपांशन यानी अपने किंगडम का एक्सपांड करते हुए आगे आगे बढ़ना है। सो इनके लिए रास्ता बनता है सबसे पहले वो नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया का, क्योंकि नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया से ही ये इंडिया में एंटर करेंगे। For example if this is India, so ये नॉर्थ वेस्टर्न जो पार्ट है वहीं से एंटर करेंगे इंडिया में। तो यहाँ पे वो अटैक करते हुए चल रहे थे, और उनका मेन मोड जो था वॉरफेयर का वो हुआ करता था रैपिड एडवांस रिट्रीट। तो मेन मोड था रैपिड एडवांस रिट्रीट, यानी फास्ट आगे बढ़ते हुए चलना है और जीतते चलना एरियाज और एक्सपांशन करते जाना है अपने एम्पायर का। ये इस तरह से यहाँ पे काम कर रहे थे जो टर्किश लोग थे वो। अब दूसरी बात ये हुई थी इंडिया में कि गुर्जर प्रतिहाराज जो थे, जो कि नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में हुआ करते थे, ये हमने मैप देखा था जो हमना हमारा फर्स्ट lecture था, उसमें हमने देखा था ये कि जो गुर्जर प्रतिहाराज थे उनका ये रीजन था, यहाँ पे उनका जो रीजन आपको देखने मिल रहा है ये रीजन। सो यहाँ पे वो यहाँ से यहाँ इंटर कर, कर रहे थे, और ये जो रीजन था ये क्या हो चुका था, ये डिसइंटीग्रेट हो, हो चुका था छोटे छोटे किंगडम्स में, क्योंकि इनका डिक्लाइन हो रहा था। सो यहाँ पे पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी थी, पता नहीं था कि कौन रूल करेगा, कब रूल करेगा। तो यहाँ पे इस मौके का फ़ायदा उठाना चाहते थे टर्क, और टर्क इंडिया में एंटर कर गए इस टाइम पे। सो ये एक बैकग्राउंड था। अभी हमारा राजपूत स्टेट्स स्टार्ट होगा, बट ये जो अलग अलग एरियाज है यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो रूलर्स है वो रूल करने लगे, जिसमें से हमें कुछ राजपूत भी दिखते हैं। सो इसीलिए मैंने आपको ये बैकग्राउंड बताया। और यहाँ पे टर्क आ रहे हैं तो उनके साथ इनके कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, कुछ वॉर्स होंगे, तो ये सब आपका बैकग्राउंड अभी बन चुका है। सो आइए सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट Rajput rulers को स्टडी कर लेते हैं। सो, सबसे पहले हम जिन्हें स्टडी करने वाले हैं वो है Prithviraj Chauhan. Prithviraj Chauhan जिनका रीन या फिर जिनका ईरा माना जाता है 1178 से 1192 एडी तक का, वो दिल्ली और आगरा पे रूल करते थे। ये जो Prithviraj Chauhan थे वो चहमान डायनेस्टी के थे, चहमान डायनेस्टी। ओके, सो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, हालांकि मैं माउस से लिख रहा हूँ तो मैं बहुत अच्छे से नहीं लिख पाऊंगा, बट यहाँ पे आपको समझ जाएगा Chahman dynasty. Okay, C H A H A M A N, H M A N, है ना, चहमान डायनेस्टी के थे जो Prithviraj Chauhan थे वो। ये कहाँ कहाँ रूल करते थे? ये तो काफ़ी बड़े एक रीजन में रूल करते थे। फिर भी जो इंपॉर्टेंट हमें याद रखना है, क्योंकि हमारा ये बैकग्राउंड बनता है जब हम Prithviraj Chauhan को पढ़ते हैं तो हम, हम जब आगे दिल्ली सल्तनत पढ़ेंगे तो हमारा ये बैकग्राउंड बन जाएगा, इसीलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये जो रूल करते थे ये काफ़ी बड़े पोर्शन पे रूल करते थे, बट मेनली Prithviraj Chauhan दिल्ली और आगरा पे रूल करते थे, जिसमें, अ, जिसके बाद जब इनकी हार हो जाती है तो उसके बाद दिल्ली जो है यहाँ पे कोई और रूल करने लगता है और फिर दिल्ली सल्तनत की एक तरह से शुरुआत हो जाती है। सो दिल्ली और आगरा पे ये रूल करते थे, इनका काफ़ी बड़ा एक पोर्शन था, रीजन था। ये राजस्थान में भी काफ़ी सारे रीजन पे रूल करते थे। तो इन्होंने इनके जो हमें याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, वो दो बैटल्स जो इन्होंने लड़े, वो पहला जो है वो first battle of Tarain. First battle of Tarain उन्होंने, अ, ग्यारह सौ इक्यानवे, इलेवन नाइन्टी वन में लड़ा था विथ मोहम्मद घोरी, और इन्होंने मोहम्मद घोरी को हरा दिया था। उसके बाद मोहम्मद घोरी जो है ये लौट जाते हैं। मोहम्मद घ-, घोरी एक प्लंडर करके आते हैं, लूटने आते हैं इंडिया को। उसमें उसके साथ साथ ये जो थे Prithviraj Chauhan, इन्होंने घोरी को हरा दिया और फिर घोरी लौट गए। घोरी लौटने के बाद घोरी फिर से आए 1192 में और एक और बैटल लड़ा गया बिटवीन Prithviraj Chauhan एंड मोहम्मद घोरी, और दुर्भाग्यवश इस बैटल में जो, अ, Prithviraj Chauhan थे उनकी हार हो गई। तो Mohammad Ghori, uh, defeated Prithviraj Chauhan, so Prithviraj Chauhan was defeated by Ghori. So ये Battle of Tarain जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट बैटल पता चलता है, क्योंकि इसके बाद दिल्ली जो है ये खाली हो गया और दिल्ली खाली होने के बाद यहाँ पे फिर, अ, कोई और रूल कर सकता था। सो इसीलिए ये इनडायरेक्टली ये कहा जा सकता है कि यहाँ से ही दिल्ली सल्तनत की शुरुआत होगी। उसके बाद हम ये देखते हैं कि जो किंगडम था दिल्ली का ये मोहम्मद घोरी को मिल गया। मोहम्मद घोरी ज-, इस पे यानी आप देखोगे तो मोहम्मद घोरी इंटरेस्टेड नहीं थे रूल करने में। मोहम्मद घोरी जो था ये हमेशा एक ही चीज़ याद रखते थे कि आना है, लूटना है, पैसा लेके जाना है, जो भी पैसा ही नहीं तो जितने भी चीज़ें हैं वो उनको लूटना है और उसके बाद वापस लौट जाना है। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे पता चलती है। तो मोहम्मद घोरी वापस लौट गए, बट अब जो दिल्ली की जगह खाली हुई थी वहाँ पे उन्होंने अपना एक जो स्लेव था जिनका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, उन्हें यहाँ पे रख दिया। मोहम्मद घोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को जब रख दिया, सो यहाँ से स्लेव डायनेस्टी शुरू, शुरू होती है और स्लेव डायनेस्टी पहली डायनेस्टी हमें पता चलती है जो दिल्ली सल्तनत की थी। तो सल्तनत को जब हम शुरुआत करेंगे तो स्लेव डायनेस्टी से शुरू करेंगे। तो आपको ये बैकग्राउंड तो पता चल गया, घोरी ने अटैक किया Prithviraj Chauhan के एक एरिया पे जिसका नाम दिल्ली था, और जब Prithviraj Chauhan की हार हो गई तो उसके बाद इन्होंने अपने किसी एक व्यक्ति को, अपने किसी गुलाम को, स्लेव को, जिनका नाम कुतुबुद्दीन ऐबक था, उनको दिल्ली पे रख दिया और दिल्ली में स्लेव डायनेस्टी शुरू हो गई जो कि दिल्ली सल्तनत की शुरुआत बनती है। ये चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, इसलिए Prithviraj Chauhan को पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद जो अगले रूलर हम पढ़ने वाले हैं वो है Jai Chand Ghadhwal या फिर Rathor. ये 1169 से 1194 तक, अ, रहे, अ, इनका रीन रहा। तो इस, इसमें आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि he was defeated and killed by Mohammad Ghori. Mohammad Ghori ने इन्हें, इन पे अटैक किया, इनको मार दिया गया मोहम्मद घोरी द्वारा। और ये बैटल जो है ये आपको याद रखना अच्छे से, battle of Chandawar. Battle of Chandawar जो है ये 1194 में लड़ा गया था, जिसमें Jai Chand Ghadhwal या फिर Rathor की डेथ हो गई।
सो ये सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज़ है, कभी कभी आपको मैच द पेयर में पूछा जा सकता है इसीलिए, या फिर डायरेक्टली वन लाइनर भी बन सकता है बैटल ऑफ चंदावर पे। सो इतना आपको याद रखना है Jai Chand Ghadhwal के लिए, काफ़ी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। अगले जो हम रूलर देखते हैं उनका नाम है Rana Kumbha. Rana Kumbha जो है ये इलेवन सॉरी फोर्टीन थर्टी थ्री से फोर्टीन सिक्सटी एट तक रूल करते हैं। ये बहुत फेमस रूलर माने जाते हैं Mewar के। अब Mewar कहाँ पे है हम, हम आगे पढ़ने वाले जब हम राजपूत स्टेट्स पढ़ेंगे। सो ये सबसे मेन चीज़ ये है Rana Kumbha की, उन्होंने मोहम्मद खिलजी को हराया था। मोहम्मद खिलजी को हराने के बाद उन्होंने टावर ऑफ विक्ट्री जो है ये यहाँ पे इरेक्ट किया था, यानी उन्होंने टावर ऑफ विक्ट्री खड़ा किया था इस जीत के खुशी में। इस जीत को सेलिब्रेट करने के लिए टावर ऑफ विक्ट्री को विजय स्तंभ भी कहा जाता है, जो कि चित्तौड़ में बनाया गया है बाय Rana Kumbha. Rana Kumbha इसे बनाते हैं। उनके जो सक्सेसर थे वो Rana Sanga और राणा प्रताप, ये दो सक्सेसर्स हमें पता चलते हैं। इनके बाद आते हैं Rana Sanga और राणा प्रताप। सो Rana Kumbha के ये सक्सेसर्स थे, हालांकि एकदम नहीं आते हैं, काफ़ी टाइम टाइम बाद आते हैं, बट आपको जो इंपॉर्टेंट है ये बता रहा हूँ कि Rana Sanga आपको याद रखना है और राणा प्रताप याद रखना है और Rana Kumbha याद रखना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू आपको इतने रूलर्स याद रखना काफ़ी है। उसके बाद जो अगले रूलर है वो हम पढ़ते हैं जिनका नाम है Maharana Sanga. Maharana Sanga जो है वो 1508 से 1528 एडी में आते हैं। Rana Sanga भी Mewar के होते हैं और ये सिसोदिया क्लैन के राजपूत होते हैं। राजपूत में जो सिसोदिया क्लैन है उसके ये थे Rana Sanga. So he was contemporary Ibrahim Lodi and Babur. Babur और इब्राहिम लोदी जब इंडिया में आते हैं तो उस वक्त होते हैं Rana Sanga, Maharana Sanga. तो ये लोग एक साथ ही रहे, यानी एक साथ यानी आई मीन एक ही टाइम पे ये लोग रहे हैं, है ना, साथ में नहीं रहे बट एक ही टाइम पे रहे। इब्राहिम लोदी हो गए, बाबर हो गए या फिर Maharana Sanga हो गए। आपको पता है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में एक लड़ाई हुई थी जो कि फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत था, और यहाँ से मुगल एम्पायर जो है ये एस्टेब्लिश हो गया था इंडिया में। तो यही दो लोग हैं, बाबर और इब्राहिम लोदी। सो यहाँ पे आपको जब Maharana Sanga की बात की जाती है तो Battle of Khanwa याद रखते हैं हम। Battle of Khanwa जो कि 1527 में लड़ा गया था, ये बाबर और Rana Sanga के बीच में लड़ा गया था और बाबर ने यहाँ पे जीत अपनी दर्ज कर ली थी। बाबर वन दिस बैटल और Rana Sanga को बाबर ने हरा दिया और यहाँ से मुगल रूल शुरू हो जाता है नॉर्थ इंडिया में। आपको ये बता दूं कि वैसे अगर देखा गया तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो कि 1526 में ही लड़ा गया था, वहाँ से ही मुगल रूल शुरू हो जाता है। बट और एरिया जो मिलता है बाबर को वो 1527 में मिलता है by battle of Khanwa. So ये सब बैटल्स हम आगे मुगल का जब पोर्शन पढ़ेंगे तो उसमें तो हम पढ़ने वाले हैं, बट अभी आपको एक बेसिक आइडिया मैंने दे दी है। सो ये एक और रूलर थे जिनका नाम था Maharana Sanga. अब हम आखिरी और बहुत इंपॉर्टेंट रूलर को स्टडी करते हैं जो कि थे Maharana Pratap. Maharana Pratap का जो रीन था ये 1527 से 1572 से 1597 तक होता है। Maharana Pratap का रूल। Maharana Pratap भी Mewar के ही थे, Mewar के ही रूलर थे और Mewar के थे और सिसोदिया राजपूत ये भी थे।
वो कंटेम्प्रेरी ऑफ अकबर थे। अकबर जो है वो इनके बाद इनके ही वक्त थे अकबर महाराणा राणा प्रताप के वक्त। जैसे कि आपने देखा कि बाबर के कंटेम्प्रेरी थे यहाँ पे महाराणा संगा, तो अकबर के कंटेम्प्रेरी थे maharana pratap. क्योंकि ये एक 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 साथ यानी एक के पीछे एक नहीं आए, डायरेक्टली नहीं आए। 1528 और 1572 में काफ़ी बड़ा फासला है, बीच में कुछ और रूलर्स आके गए जिनको हमें पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है। सो, अकबर जब अकबर जो थे, ऐसा हमें पता चलता है हिस्ट्री से कि जो अकबर थे उन्होंने काफ़ी एनवॉइस भेजे थे। एनवॉइस भेजे थे किसको? तो राणा प्रताप। अब एनवॉइस कौन होते? एनवॉइस यानी मैसेंजर भेजे थे राणा प्रताप को कि आप वसल बन जाओ मेरे वसल और मेरे सामने आप हार मान लीजिए, है ना, वॉर वॉर करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो यहाँ पे वसल बन जाओ। वसल यानी आपको बता देता हूँ क्या होता है। वसल यानी जागीरदार हम कहते हैं या फिर हम फ्यूडेटरी कहते हैं, फ्यूडेटरी बन जाइए। बट राणा प्रताप रिफ्यूज। राणा प्रताप ने कहा नहीं, मैं किसी के, मैं आपके अंडर काम नहीं करूँगा। सो, इन दोनों के बीच में फिर एक Battle of Haldighati हुई। बात अलग है कि अकबर इस बैटल में डायरेक्टली नहीं लड़ते। Battle of Haldighati जो है ये 1527 में लड़ा गया और अकबर के तरफ से जिन्होंने ये बैटल लड़ा था उनका नाम था राजा मानसिंह ऑफ आमेर। आमेर के राजा मानसिंह फर्स्ट थे जो लड़े थे अकबर के तरफ से विथ maharana pratap. सो maharana pratap और अकबर और रा, राजा मानसिंह फर्स्ट के बीच में ये बैटल हुआ जिसमें महाराणा जो थे he was defeated by Mughals और मुगल को यहाँ पे मुगल यहाँ पे राणा प्रताप को डिफीट कर देते हैं, हरा देते हैं और maharana pratap के कुछ एरियाज जो थे वो मिल जाते हैं मुगल को। सो, इस तरह से एक और इंपॉर्टेंट रूलर हमें पता चलता है जो कि 1572 से 1597 तक रहे, वो थे maharana pratap. और इनके इनका जो इंपॉर्टेंट बैटल है वो है Battle of Haldighati. सो यहाँ पे याद रखेंगे कि रूलर्स के आपको Battles अच्छे से याद रखना है। जैसे कि मैंने आपको बताया Prithviraj Chauhan की बात आती है तो Battle of Tarain, दो Battles आपको याद रखने हैं। अगर Jai Chand Ghadhwal की बात आती है तो Battle of Chandawar आपको याद रखना है। अगर आती है बात rana kumbha की तो आपको मोहम्मद खिलजी के साथ जो बैटल हुआ था वो याद रखना है, क्योंकि उसमें हरा दिया था rana kumbha ने मोहम्मद खिलजी को। उसके साथ साथ अगर महाराणा संगा की बात आती है तो Battle of Khanwa आपको याद रखना जरूरी है और maharana pratap की बात आती है तो Battle of Haldighati आपको याद रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। सो, हमारा सेकेंड पार्ट शुरू होता है lecture का जो कि है राजपूत स्टेट्स। अब हम राजपूत की जो शुरुआत करने वाले हैं, आपके माइंड में एक बैकग्राउंड सेट हो चुका है। अब हम द राजपूत स्टेट्स को देखते हैं। उसमें सबसे पहले ये होता है कि break breakup of Pratihara empire. Pratihara empire जो है ये ब्रेक हो गया अलग अलग पार्ट में और यही से राजपूताना स्टेट डिफरेंट डिफरेंट जगह पे राजपूताना स्टेट्स हमें दिखने लगे। कुछ इंपॉर्टेंट जो है जो हमें एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है या फिर नॉर्मली याद रखने के लिए भी इंपॉर्टेंट है वो है कन्नौज के गहड़वाल, गढ़वाल जो लोग हैं कन्नौज के, उसी तरह परमार जो है वो मालवा के, चौहान जो है वो अजमेर के, कालचुरिस जो है वो जबलपुर के, चंडेलास जो है वो बुलखंड बुंदेलखंड के और चालुक्य जो है वो गुजरात के, उसके साथ साथ तोमर जो है वो दिल्ली के और एटसेट्रा एटसेट्रा। सो यहाँ पे हमें आगे और और ये अब काफ़ी सारे बट इतने इंपॉर्टेंट है जो हमें एग्जाम के लिए पढ़ना होता है। और नॉर्मली कोई भी कोई भी इंफॉर्मेशन रखनी होती है हमें राजपूत स्टेट्स के बारे में, किसी भी चीज़ के लिए कोई भी एग्जाम हो या नॉलेज हो, वो सब चीज़ के लिए इतने याद रखें तो भी चलेगा। इन सबको हम कवर करेंगे इस लेक, इन, इस लेक्चर में। सो राजपूताना, जो राजपूत है वो हिंदू थे, नॉर्मली हिंदू ही थे, और हिंदुइज्म को उन्होंने काफ़ी एक तरह एडवांस मोड पे रखा हुआ था, और वो जैनिज़्म को भी कुछ एक्सटेंट में यहाँ पे जगह देते थे, डेवलपमेंट के लिए जैनिज़्म के भी सपोर्ट करते थे। सो जनरली तो वो हिंदू थे और हिंदुइज्म को काफ़ी सपोर्ट मिला था इस टाइम पे। और यहाँ पे जो वर्णा सिस्टम है वो वापस से इन्होंने यहाँ पे अडॉप्ट करना शुरू किया और वर्णा सिस्टम फिर से इंडिया में दिखने लगा और यहाँ से प्रिविलेज जो है ब्राह्मण्स को वो फिर से मिलने लगा। जो ब्राह्मण्स थे उनको वापस फिर से, जैसे कि हम पहले देखते हैं कि ब्राह्मण्स की जो वर्ण सिस्टम है उसमें आ, सबसे टॉप पे आते हैं ब्राह्मण्स, जो वर्ण सिस्टम लिखा जाता है ब्राह्मण्स, फिर यहाँ पे दिखा जाता है क्षत्रिय, फिर लिखा जाता है वैश्य, फिर लिखा जाता है शूद्र। सो ब्राह्मण्स थे, इनकी जगह वापस आने लगी क्योंकि यहाँ पे यहाँ पे इन्होंने वर्ण सिस्टम को अपनाना शुरू कर दिया था। सो ये राजपूत स्टेट के बारे में एक बेसिक से इन्फॉर्मेशन थी। अब हम एक एक जो रूलर्स है उनको थोड़ा डिटेल में स्टडी करेंगे, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं, जितना exam point of view important है उतना ही, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं बट आते हैं। उसके बाद हम सबसे पहले जो स्टडी करते हैं वो है Chauhans of Ajmer. अजमेर के जो चौहान थे उन्हें अगर हम स्टडी करते हैं तो चौहान्स कौन थे? तो चौहान जो थे अजमेर में जो अजमेर में जो थे वो लोग फ्यूडेटरी थे गुर्जर प्रतिहाराज के। गुर्जर प्रतिहारा जो हमने देखे हैं फर्स्ट लेक्चर में, गुर्जर प्रतिहार प्रतिहाराज को पढ़ा है, वो प्रतिहाराज के फ्यूडेटरी हुआ करते थे, उनके जागीर हुआ कर जागीरदार हुआ करते थे। जागीरदार का मीनिंग आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, काफ़ी बार बता चुका हूँ फ्यूडेटरी यानी क्या होता है। ओके, सो ये फ्यूडेटरी थे। उसके साथ साथ अजय राज चौहान जो है ये किंग थे आ, सखम्बरी के। उन्होंने नई एक शहर बनाया था जिसको अजय मेरू कहा जाता है, उसको बाद में अजमेर कहा गया। अजय मेरू ही बना अजमेर, इन्होंने ये शहर बनाया। तो शहर अजमेर बनाने वाले जो किंग है उनका नाम है अजय राज चौहान। तो ये अजमेर की स्टोरी है, छोटी सी एक शॉर्ट में मैंने आपको बताया कि अजमेर को नाम कैसे मिला। उसके बाद उनके जो सक्सेसर है वो है विग्रह राज। विग्रह राज जो है उन्होंने ढिलिका करके जो है वो जगह को कैप्चर कर लिया फ्रॉम तोमर किंग। तोमर जो किंग थे वो भी राजपूत ही थे, उनसे इन्होंने कैप्चर कर लिया। और ये कैप्चर होने के बाद जब Prithviraj Chauhan का डिफीट हुआ तो ये डायनेस्टी फिर वीक होने लगी। तो चौहान में Prithviraj Chauhan भी आते हैं और Prithviraj Chauhan इनके बारे में हम इंफॉर्मेशन आगे पढ़ने वाले हैं। सो Prithviraj Chauhan के साथ ये जो डायनेस्टी है ये वीक होने लगी और इसका धीरे धीरे डिक्लाइन शुरू हो गया। और फाइनल जो इसको ब्लो दिया वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिया। कुतुबुद्दीन ऐबक ने अटैक कर दिया डायनेस्टी पे और 1197 एडी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने चौहान जो है अजमेर का उन्हें हरा के इनका जो रूल था वो ख़त्म कर दिया। यहाँ पे फाइनल ब्लो मिला, ये फाइनली ये ख़त्म हुआ था, इस तरह से हमें पता चलता है। सो ये चौहान जो थे अजमेर के, इनके बारे में एक शॉर्ट इन्फॉर्मेशन थी जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी।
उसके बाद मैं आपको सेकंड इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ तोमर्स ऑफ दिल्ली के बारे में। जो तोमर है दिल्ली के, उनका जो तोमर है ये फ्यूडेटरी थे प्रतिहाराज के, ये भी उसी तरह से जागीरदार थे प्रतिहाराज के, द तोमर्स। उसके साथ साथ they founded city of Delhi, Delhi Delhi की जो सिटी है उसे वो बनाते हैं 1736 एडी में जो तोमर्स थे वो। और during nine nine to twelfth century क्या हुआ, जो तोमर ऑफ दिल्ली थे वो प्रेजेंट वो जो रूल कर रहे थे वो उनका रूल देखेंगे तो दिल्ली और हरियाणा, आज का जो दिल्ली और हरियाणा है उसमें उनका रूल हुआ करता था प्रेजेंट डे दिल्ली और हरियाणा में। अगर इनका हम देखते हैं एक्सटेंट तो एक्सटेंट मिलता है present day Delhi and Haryana. Mahipal Tomar जो है उन्होंने थानेश्वर हो गया, हांसी हो गया, उसके साथ साथ नगरकोट हो गया, इन ऐसी जगहों को भी उन्होंने कैप्चर कर लिया 1043 एडी में। सो इस तरह से तोमर का जो रूल था वो काफ़ी एक्सटेंड हो गया था, काफ़ी एक्सपांशन इसे मिला था महिपाल तोमर के वक्त। और जो चौहान्स थे they capture Delhi in middle twelfth century and Tomars became their feudatory. Okay, फिर चौहान ने यहाँ पे अटैक कर दिया तोमर पे, जैसे कि हमने पिछले इसमें देखा था यहाँ पे कि आ, ये देखिए यहाँ पे तोमर के साथ इनके काफ़ी सारे वॉर भी हुए। तो फाइनली इन्होंने दिल्ली पे अटैक किया और दिल्ली जीत लिए चौहान्स ने, और यहाँ से तोमर जो थे ये इनके फ्यूडेटरी बन के रह गए, ये इनके जागीरदार बन के रह गए। अगर आपको ये टेंशन आ रहा होगा कि जागीर क्या होता है, तो एक रूलर होता है, for example if this is a ruler, A नाम का कोई रूलर है, वो उसकी जितना भी टेरिटरी है, फॉर एग्जाम्पल इतनी बड़ी टेरिटरी है, वो यहाँ की कुछ टेरिटरी डायरेक्टली रूल नहीं करना चाहता, तो वो किसी को दे देता है कि आप संभालिए, आपकी आर्मी रखिए और आप संभालते चलिए, बस इतना याद रखिए कि, कि आप मेरे अंडर हो। ओके, सो ये लोग जो है ये फ्यूडेटरी बन जाते हैं और इनकी यही इच्छा होती है कि मैं भी राजा बन जाऊँ, इसलिए ये फ्यूडेटरी वाली चीज़ बहुत खतरनाक साबित होती है आगे। बट इतने बड़ा रूल संभालना मुश्किल होता है, इसलिए फ्यूडेटरी या जागीरदार रखे जाते हैं। उसके बाद में आगे आपको ये हो गया तोमर के बारे में, चौहान देख लिया हमने, तोमर देख लिया। अब हम आगे जो पढ़ने वाले हैं वो है मेवाड़ के बारे में। मेवाड़ जो है ये एक रीजन है, ये रीजन आता है साउथ सेंट्रल राजस्थान स्टेट में। आप I hope कि आप, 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 लो, आप लोगों के साथ मैप बुक लेके बैठे हुए हैं और जो जो मैं मेवाड़ कह रहा हूँ तो आप मेवाड़ यहाँ पे देख पा रहे हो। फिर भी मैं आपको एक बार मेवाड़ दिखा देता हूँ, आप अपने मैप बुक में भी देखते देखते चलिएगा, आदत बनाइए मैप बुक यूज़ करने की, है ना। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो रीजन है ये मेवाड़ रीजन है, ये राजस्थान है ये पूरा, और यहाँ पे जो आपको रीजन दिख रहा है ये मेवाड़ का रीजन है पूरा। ओके, सो ये मेवाड़ है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये रीजन की अभी हम बात कर रहे हैं मेवाड़ की, ये साउथ सेंट्रल राजस्थान में आता है, वेस्टर्न इंडिया में। उसके साथ साथ it include present day district of Bhilwara, Chittorgarh, Rajsamand, उसके साथ साथ उदयपुर, पिरवा तहसील, है ना, उसके साथ झालावाड़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ राजस्थान, नीमुक नीमुच हो गया, मंदसौर हो गया, मंदसौर ये मध्य प्रदेश का है और कुछ गुजरात का भी पार्ट इसमें आ जाता है। तो ये मेवाड़ रीजन है, काफ़ी बड़ा रीजन था। So this region was a part of Rajput rule Mewar kingdom, है ना। तो राजपूत रूल मेवाड़ किंगडम इसे कहा जाता है मेवाड़, और उसके साथ साथ इसे उदयपुर किंगडम भी कहा जाता है, उदयपुर किंगडम कहा जाता है या फिर मेवाड़ किंगडम भी कहा जाता है।
सो, बाद में आगे क्या हुआ तो इन 1568 जो अकबर थे उन्होंने कैप्चर कर लिया चित्तौड़गढ़ को, जो कि कैपिटल हुआ करता था मेवाड़ का। चित्तौड़गढ़ जो है वो मेवाड़ का कैपिटल हुआ करता था और इसे यहाँ पे आप देख रहे हैं चित्तौड़गढ़, इसे कैप्चर कर लिया जाता है और, और यहाँ से फिर मेवाड़ जो स्टेट है वो फिर अकबर के भी अंडर आना शुरू हो जाता है। तो ये मारवाड़ और मेवाड़ ये अलग अलग रीजन है। आइए मैं आपको मारवाड़ का भी मैप दिखा देता हूँ। सो, ये जो आप रीजन देख रहे हैं ये है मारवाड़ का रीजन, जोधपुर, पाली, ये जालोर, नागौर, ये सब है मारवाड़ का रीजन और ये मारवाड़ के बारे में अभी हम स्टडी करने वाले हैं। सो, जो मारवाड़ है इन नाइनटीन इन 1194, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखेगा। 1194 में मोहम्मद ऑफ घोरी जो थे, घोरी, इन्होंने जयचंद जो थे कन्नौज के उन्हें हरा दिया। कन्नौज करके जो एरिया है वहाँ पे जयचंद हुआ करते थे। कन्नौज तो अभी आपको पता ही होगा कहाँ है, पिछले कुछ लेक्चर से हम कन्नौज के बारे में अच्छे से देख चुके हैं। तो मोहम्मद घोरी ने जयचंद जो थे कन्नौज के उन्हें हरा दिया और उनके जो डिसेंडेंट थे जिसका नाम जिनका नाम था शिवजी, तो शिवजी जो थे वो अगर हम देखते हैं तो उन्होंने खुद को एक एक तरह से एस्टेब्लिश किया था एक शहर में जिसको मंदौर सिटी कहा जाता है। मंदौर सिटी जो है ये मारवाड़ में है, वहाँ पे इन्होंने एस्टेब्लिश किया था अपना किंगडम। तो यहाँ से मारवाड़ रीजन की शुरुआत होती है। तो जो जोधपुर स्टेट है it was founded in the thirteen century by Rathore clan of Rajput. तो Rathor लोग जो थे राजपूत क्लैन, Rathor क्लैन जो थे राजपूत में, तो उन लोगों ने जोधपुर राज्य की स्थापना की थी इन थर्टीन सेंचुरी। सो यहाँ पे आप देखते हैं कि मारवाड़ रीजन में आप जोधपुर भी देख पा रहे हैं, तो इसकी स्थापना कर दी जाती है मारवाड़ रीजन में। और who claim descendant from the Ghadwal king Kannauj, तो ये कहते थे जो गढ़वाल किंग है उनके हम डिसेंडेंट है, हम उसके डिसेंट है, यानी हम उनके बाद की उनकी जनरेशन है। तो ये Rathor लोग यहाँ पे क्लेम करते थे। उसके साथ साथ इसलिए गढ़वाल और Rathor ऐसा यहाँ पे लिखा जाता है। तो Rathor rulers जो है वो जैसे कि आपने यहाँ देखा था Jai Chand Ghadhwal, और यहाँ पे हमने स्लैश देके यहाँ Rathor लिखा है, क्योंकि गढ़वाल और Rathor ये एक तरह से एक ही लोग माने जाते हैं। तो Rathor रूलर जो है वो Indian princely state of Jodhpur के थे, were an ancient dynasty established in the eighth century. Eighth century में इनका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और ये वहाँ के थे एट्थ सेंचुरी में जिनका एस्टेब्लिशमेंट होता है। हाँ, ये जो डायनेस्टी थी, ये जो Rathor डायनेस्टी थी, यहाँ के पहले रूलर माने जाते हैं। ये यहाँ पे जितने हमें एविडेंसेस मिलते हैं वो राव जोधा थे, जो first ruler of the Rathore dynasty थे जोधपुर के एटीन फोर्टीन फिफ्टी नाइन में। इतनी इन्फॉर्मेशन सफिशियंट है for exam point of view. अगला हम जो स्टडी करते हुए Chandelas of Bundelkhand, बुंदेलखंड के जो चंडेला थे वो, तो यहाँ पे अगर देखा तो नाइन्थ सेंचुरी में इनका ये एस्टेब्लिश करते हैं अपना जो किंगडम था वो, और हर्षदेव जो थे वो फाउंडर थे इस डायनेस्टी के, चंडेलास डायनेस्टी के। तो बुंदेलखंड जो है इसे जेज का भुक्ति भी कहा जाता है। Bundelkhand was also known as Jej का भुक्ति उस वक्त। तो महोबा जो थे was a capital of Chandela, Chandela का कैपिटल था महोबा। और यहाँ एक चीज़ आपको बता दूं कि जो यशोवर्मन थे, उन्हीं के वक्त ये महोबा जो है ये कैपिटल हुआ करता था चंडेला का। उसके साथ साथ कलिंजर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट फोर्ट माना जाता है उनका, कलिंजर फोर्ट। आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि कलिंजर फोर्ट ये कहाँ पे है, एग्जैक्ट लोकेशन क्या है कलिंजर के, आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है। मैं वेट कर रहा हूँ आपके कमेंट्स का। उसके साथ साथ जो चंडेलाज है, they build the most famous Kandariya Mahadev temple. Kandariya Mahadev temple जो इनके वक्त बनाया गया था 1050 एडी में, और उन्होंने काफ़ी सारे ब्यूटीफुल टेम्पल्स भी बनाए, जैसे कि खजुराहो हो गया। ये सब हम खजुराहो और ये सब टेम्पल्स को हम आर्ट एंड कल्चर में स्टडी करने वाले हैं। तो आपको ये याद रखना है कि इन्हीं के वक्त बनाए गए थे जो चंडेलाज थे बुंदेलखंड के, वहाँ के। ये जो बुंदेलखंड है ये यूपी एमपी का रीजन मोस्टली कवर करता है ना, तो यहाँ पे खजुराहो टेम्पल हो गया, या फिर सो ये विद्याधरा एक चंडेला किंग थे, तो इन्हीं के वक्त का ये कंदारिया महादेव टेम्पल है। कंदारिया महादेव टेम्पल जो है ये मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में कंदारिया महादेव टेम्पल, और महादेव यानी शिव, शिव का ये मंदिर है कंदारिया महादेव टेम्पल। आप देख सकते हैं कंदारिया महादेव टेम्पल है, काफ़ी खूबसूरत सा एक टेम्पल है जो चंदेला रूलर्स के वक्त बनाया गया था। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि परामल जो थे वो लास्ट चंदेला रूलर माने जाते हैं। आखिरी जो चंदेला, चंदेला रूलर थे उन्हें हरा दिया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1203 एडी में, 1203, 1203 एडी में हरा दिया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और यहाँ पे चंदेला जो है बुंदेलखंड का, उनका भी रूल यहाँ खत्म हो जाता है। तो परामल लास्ट रूलर बनते हैं चंदेला डायनेस्टी के। उसके बाद जो हम अगली डायनेस्टी पढ़ने वाले हैं वो है परमार डायनेस्टी, जो कि मालवा रीजन के, मालवा रीजन के। अब मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि they were a part of Agnivanshi Rajput dynasty है ना। तो ये जो इनकी जो डायनेस्टी है उसे अग्निवंशी राजपूत डायनेस्टी कहा जाता है, जहाँ के ये जो परमार है वो। उसके साथ साथ they established in nine to tenth century है ना, नौवीं और दसवीं सदी के आसपास इन्होंने अपना रूल एस्टेब्लिश किया था। उसके पहले ये वसे-, वेसेल हुआ करते थे राज, राष्ट्रकूटास के। वेसेल को आप यहाँ पे जागीरदार भी कह सकते हैं या फिर आप फ्यूडेटरी भी कह सकते हैं। ये हुआ करते थे राष्ट्रकूटास के, और उसके बाद उन्होंने खुद का ये एम्पायर एस्टेब्लिश किया था। धार जो है वो उन्होंने अपना कैपिटल बनाया था, और भोज जो है वो इंपॉर्टेंट रूलर है, सबसे इंपॉर्टेंट रूलर भोज है। परमार, परामर जो परमार है, परमार जो मालवा के उन डायनेस्टी के ये बहुत इंपॉर्टेंट रूलर माने जाते हैं भोज। द लेटर परमार जो रूलर है वो उन्होंने अपना कैपिटल मांडू में शिफ्ट किया था धार के बाद, और इस पे काफ़ी बार उनके शत्रुओं ने अटैक भी किया है, तो काफ़ी उनको अफेक्ट होता था इन अटैक से, काफ़ी बड़ा नुकसान भी झेलना पड़ता था। देव महालका देव जो है ये आखिरी रूलर बनते हैं परमार डायनेस्टी के, और इनको डिफीट किया था अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली के जो थे वो 1305 में, 1305 कॉमन ईरा में, तो सीई यानी कॉमन ईरा होता है, इसमें हराया था। काफ़ी बार इसे सीई करके भी यूज़ करते हैं, बट कॉमन ईरा में आप ये कह सकते हैं कि आप इसे एडी भी लिख सकते हैं, एडी एडी लिखिए या सी लिखिए चलेगा, कॉमन ईरा लिखिए या एडी लिखिए। 1305 में इन्हें हरा दिया था और यहाँ पे परमार जो है उनका भी रूल यहाँ पे ख़त्म हो गया था। उसके बाद हम आगे जो स्टडी करते हैं वो है Chalukyas of Gujrat, जो हमने ऑलरेडी पहले चालुक्य स्टडी किए वो अलग से, और ये गुजरात के थोड़े अलग चालुक्याज हैं।
इन्हें काफ़ी बार सोलंकी भी कहा जाता है, चालुक्य या फिर सोलंकी इन्हें कहा जाता है। तो चा-, चालुक्य डायनेस्टी जो है ये, अ, रूल करती थी अभी जो गुजरात और राजस्थान का पार्ट है नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में, वहाँ पे नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया का बिटवीन 940 CE to 1244 CE, है ना, 1244 CE तक उन्होंने रूल किया। और उनका कैपिटल जो था वो अनाहिलवाड़ा करके जो जगह है, अ, अभी अगर पटन जो है ये, अ, गुजरात में जो पाटन है वहाँ का पाटन में, अ, अनाहिलवाड़ा, अभी इसको पाटन कहा जाता है, तो वहाँ पे ये रूल करते थे, ये इनका कैपिटल हुआ करता था। और जो मूलराज है ये फाउंडर थे डायनेस्टी के, जो ये चालुक्य डायनेस्टी है इसके फाउंडर मूलराज माने जाते हैं। हालांकि इनको बाद में मूलराज फर्स्ट भी लिखना शुरू कर दिया था। आ, उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि during the rule of Bhima one, Bhima one या, अ, जो थे, जो कि चालुक्य डायनेस्टी के ही थे, उन पे अटैक कर दिया मोहम्मद ऑफ गजनी ने। मोह-, महमूद ऑफ गजनी जो थे उन्होंने अटैक कर दिया और महमूद जो थे गजनी के, उन्होंने लगभग 17 अटैक किए थे इंडिया में और वो लूट के गए थे इंडिया में। तो उन्होंने स-, अ, अ, लूटा था सोमनाथ टेम्पल, सोमनाथ टेम्पल को उन्होंने लूट लिया था महमूद ऑफ गजनी ने और ये अटैक किया गया था भीमा फर्स्ट चालुक्य जो है गुजरात के उनके वक्त। मूलराज जो है वो ये भी कहा जाता है कि, उम, Mulraj is, uh, said to have built, uh, Moola Vastika temple, Moolavastika temple जो है जो दिबंग, दिगंबर जैन्स के लिए है। और सेकंड है, अ, मुला नाथ, मूलनाथ जिनदेव टेम्पल। जिनदेव यानी आप जानते हैं कि जो भगवान महावीर है उनके लिए जिन ये वर्ड यूज़ किया जाता है, तो जिनदेव जो है ये, अ, मूलनाथ जिनदेव टेम्पल भी बनाया गया था श्वेतांबर जैन के लिए। तो ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अ, मूलवस्तिका टेम्पल दिगंबर जैन के लिए और मूल मूलनाथ टेम्पल, अ, श्वेतांबर के लिए। तो दिगंबर और श्वेतांबर में क्या डिफरेंस है ऑलरेडी मैं आपको जैनिज्म में बता चुका हूँ। उसके साथ साथ दिलवारा टेम्पल जो है, उसके साथ साथ मोधेरा सेम सन टेम्पल जो है, मोधेरा सन टेम्पल, मोधेरा का सूर्य मंदिर जो है, सुवर्ण मंदिर, सूर्य मंदिर सॉरी वो, या फिर आप देखेंगे कि दिलवारा टेम्पल जो कि माउंट आबू में है, वहाँ पे ये पूरे टेम्पल्स बनाए गए हैं भीमा फर्स्ट यानी चालुक्य जो थे गुजरात के रूलर उनके वक्त ही। सो ये सब जो टेम्पल्स और इन सब चीज़ों को हम स्टडी तो ऐसे करते ही है जो हमारा आर्ट एंड कल्चर का lecture है उसमें। बस यहाँ पे आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन लेनी है, आगे हम पढ़ने वाले हैं। रानी की वाव हो गया, रानी की वाव जो है ये, अ, क्वीन उदयमती के वक्त बनाया गया था। सो ये आप जो पिक्चर देख रहे हैं रानी की वाव का है। रानी की वाव मतलब रानी का स्टेप वेल, तो स्टेप वेल रानी का इसका मतलब होता है रानी की वाव। सो रानी की वाव जो है वो यहाँ पे आप देखते हैं गुजरात में है। सो ये इन्हीं के वक्त बनाया गया था, चालुक्य जो है गुजरात के उनके वक्त। तो ये याद रखिएगा क्वीन उदयमती के वक्त ये बनाया गया था रानी की वाव। इसको हम आर्ट का आर्ट एंड कल्चर में फिर से स्टडी करने वाले हैं डिटेल में। अभी हमसे बेसिक इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं उस मिडिवल इंडिया में। उसके बाद हम जो, अ, लास्ट जो, अ, रूलर पढ़ने वाले, लास्ट जो डायनेस्टी पढ़ने वाले हैं वो है कालचूरी। कालचूरी डायनेस्टी जो है उसके बारे में अभी हम स्टडी करते हैं। और कालचूरीज जो है ये त्रिपुरी के थे। कालचूरीज है ऑफ चेदी, ये चेदी के थे। अब चेदी क्या है ये देख लेते हैं। तो चेदी और इनका कैपिटल त्रिपुरी था। चेदी में, अ, अ, एक आता है मध्य प्रदेश, राजस्थान, मालवा और महाराष्ट्र का पार्ट एक चेदी में। यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखिए अच्छे से याद रखिएगा। अ, इसमें आता है एमपी, उसके साथ साथ आता है राजस्थान, उसके साथ साथ आता है मालवा, मालवा के साथ साथ महाराष्ट्र। ओके, सो माउस से मैं लिख रहा हूँ, मुझे थोड़ी सी तकलीफ जा रही है। मालवा आप समझ सकते हो और महाराष्ट्र, इतना जो रीजन आता है इसे छेदी कहा जाता है। कालचुरी जो है वो छेदी के, और ये त्रिपुरी इनका कैपिटल हुआ करता था। दे रूल्ड द पार्ट, आप यहाँ पे देखते हैं सेंट्रल इंडिया के पार्ट पे रूल करते थे सेवन टू थर्टीन सेंचुरीज में, और उनका कैपिटल त्रिपुरी में है जो जबलपुर के पास है मध्य प्रदेश में, त्रिपुरी करके जो जगह है। ये जो किंगडम था वो सबसे ज़्यादा जेनिथ पे पहुंचा हुआ था, सबसे ज़्यादा अपने डेवलपमेंट पे था जब लक्ष्मी कर्ण जो है ये यहाँ पे रूल करते थे। लक्ष्मी कर्ण जो किंग है उनके वक्त यहाँ पे ये रूल करते थे, और इन्होंने खुद को टाइटल दिया था चक्रवर्तीन। चक्रवर्तीन जो है ये उन्होंने खुद को टाइटल दिया था जब वो उन्होंने काफ़ी सारे मिलिट्री मिलिट्री कैंपेन्स किए थे, बाकी के आजू बाजू के जो किंगडम्स थे, नेबरिंग किंगडम्स थे, उन पर अटैक किया था और उन्हें जीत भी लिया था। इसलिए इन्होंने कहा था कि सभी आजू बाजू के जो टेम्पल है उनका मैं चक्रवर्तीन हूँ, यानी मैं अभी यहाँ का सबसे बड़ा रूलर हूँ, ये चीज़ वो कह देते हैं। और लक्ष्मी कर्ण कर्ण जो है उनके वक्त ही बहुत ज़्यादा पीक पे था कालचुरीज जो है ये ये और राजपूत हमें देखने मिलते हैं। और ये इन्होंने कर्ण टेम्पल बनाया अमरकंटक में, ये लक्ष्मी कर्ण ने ही बनाया हुआ है। कर्ण टेम्पल जो है अमरकंटक करके जो जगह है वो अमरकंटक एक हिल स्टेशन है मध्य प्रदेश में। और ये लक्ष्मी कर्ण ने जो रूल किया वो 1041 से, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पे, एक मिनट रुकिए, अब ठीक है। सो 1041 से लेके इन्होंने 1073 CE यानी कॉमन ईरा में इन्होंने रूल किया, AD भी आप कह सकते हैं इसे। सो यहाँ 1173 यानी काफ़ी हो गया था, वो इतना तो कोई जी भी नहीं सकता है ना, तो इसी चीज़ के कारण मुझे लगा कि यहाँ कुछ गलती है। तो 1041 से 1073 तक लक्ष्मी कर्ण ने रूल किया, उन्होंने कर्ण टेम्पल भी बनाया है अमरकंटक में। तो ये चीज़ें आप, आपको अच्छे से याद रखनी है, ये कालचुरीज के बारे में जो कि त्रिपुरी के थे उनके बारे में ये इन्फॉर्मेशन हो गई। सो, अभी हमने इस लेक्चर में जितने भी राजपूत स्टेट्स पढ़े वो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और आपके मैक्सिमम क्वेश्चन मैंने जो चीज़ें आपको बताई इस लेक्चर में उसी में आपके कवर हो जाएंगे। सो, आपको डरने की कोई बात नहीं है, ये हमारा लेक्चर रहा। बट अगर आपको मेरे लेक्चर्स अगर सच में पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक करते रहे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहे और सब्सक्राइब करते रहे मेरे यूट्यूब चैनल को। आप जितना शेयर करेंगे उतने उतना ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे उतना मुझे वीडियो बनाने में और और मज़ा आएगी, बहुत एक बूस्ट मिलता है। सो और अगर आप अपडेट्स चाहते हो तो फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे फेसबुक पेजेस को, Shreyas Badiye, Shreyas Badiye इंटरप्रिटेशन मेरे फेसबुक पेज है। आप मुझसे मुझसे कनेक्टेड रहना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे तो मुझे फॉलो कर सकते हैं, Shreyas Badiye the peace lover ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। अगर आप मुझे मेल करना चाहते हो Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। तो इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलते रहेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और आपका दिन शुभ हो।